असलाम लेकाम देर्स्टिटेंट्स आज हम सिनियर अडिटर के जो पास्ट वेपर के रेलेवेंट पास्ट रेपेटेड क्वेस्टन पर रहा है तो उसका पास्ट थी हम स्टार्ट करने लगें यह अकांटिंग में अवर अडिटिंग का तुका में 3 का रेपेर है और तेसा नंबर वन स्टार्ट के इस इस पास्ट रेशो इस इस कालेट अब कुस्ट विक्वेड़ एस डिवाड़ क्रांड लाबली तो अप्शन सी है इसका और यह फर्मूला हम देखें देखा पहले इस करांड शेंसे करन ऐस करदे़ आपके पाल लिकूइड वाद लिकुटि वाद है नंबर टू में कहता है ड़्फ़ड काउस्ट इड़फ़ वैंस डाजिए वो और यह पाल आपका तांटे जाओ ने वर्क्षीट इस आप चीट जो आपके पास ट्राइल बैलेंस बनता है वह यह आप टी यह उसी में से आप सारी फिगर्स लेते हैं जो ट्रेडिंग अप्राफिट अडावाड अकाउंड में डालते हैं और बैलेंस इत में जादा वरक्शीट जो ती है वह आपकी वह दोनों का कंबिनिशन फिनेंशल स्टेट्मेंट जो बनाते हैं यह बैंकिंग कंपनी औरिनेंच इस handful 62 है और कंपनी के अ३न आपके एक्विटी की वैली होती है और मुल्टिपल्ला हंड्र करें तो आपका पत्र इंपेज में जवाब आ जाता है कि पेपर 2 समक्न परक्राइब कई यह और यह नमबर वन रेंट्ट उस जोेख्रेंड के लिए जो रेंट है वो कहता है कि वेरियबल प्रास है जो के गलत स्टेट मिलता है प्रमाइबल एक्सपेंस फार डिरेक्ट फार कास्ट अलोकेशन यहां पर एक बात है अगर सिंप्ली रेंट हो प्रमाइबल का तो वो तो है आपका फिक्स कास्ट अगर overall फिक्स रेंट है एक किसी भी एरिये का तो वो आपके लिए फिक्स कास्ट होती है सिर्फ रेंट अगर आप उसको अलोकेट करते हैं फर्दर डिपार्टमेंट टू डिपार्टमेंट जितना वो यूज करते हैं तो फिर वो बाद जागा वेरियबल कास्ट लेकिन यहां पे जो है यह इसने कहा है कि प्रिमाइज़ कांस्टिट रेंट आफ प्रिमाइज़ कांस्टिटूट वेरियबल एक्सपन्स फार्दी कास्ट अलोकेशन नहीं यह गलत स्टेटमेंट है और इसने जो ट्रू लिखा है गलत है यह जो फिक्स कास्ट ही कांट होगी रेंट जो है फिक्स कास्ट में आता है अगर लेट स्पोज़ आप कोई चीज़ ऐसी रेंट पे लेते हैं जो के वेरी करती है मतलब एक दफ़ा आपने ले लिए दूसरी दफ़ा आपको नहीं चाहिए लेट स्पोज़ कोई ऐसी प्लांट या मिशिनरी का कोई हिस्सा है जो आपने एक प्रोडक्शन के खास स्टेज़ पर जाके यूज़ करना होता है और कभी लेते हैं कभी नहीं लेते तो इस तरह के चीज़ का जो आप रेंट पे करेंगे वो तो आपका वेरीबल कास्ट होगा और इस तरह के जो कास्ट है जो रेंट आपकी प्रिमाइसेज है जिस एरिये पे आपकी कम्पनी बनी है या जो आपकी डिपार्टमेंट है वो बनी है उसका जो कास्ट रेंट आपके करेंगे वो फिक्स होता है तो फिक्स कास्ट ही रहेगी यह गले स्टिर्मेंट है question number two है sugar used in sugar cane company is variable cost बिल्कुल ऐसे ही है एक mil है जो sugar बनाती है उसमें जो sugar used होगी खाना बनाने में या कहीं tea वगरा में या tea बार पे तो वो आपकी variable cost होगी number three में कहता है an auditor is liable under the following circumstances fraud perpetuated in highly sophisticated circumstances यानि कि अगर auditor भी उस part का हिसा हो जाता है जो बड़े एक plan तरीके से किया हो fraud वगरा तो वो अगर उसको नहीं detect करता है नहीं पकड़ता और तो फिर वो इसमें criminal liable होता है अपनी negligence की वाज़े से question number four में कहता है agriculture income is taxable under the income tax laws आपक्तान गलत अग्रिकल्चर की टेक्स नहीं लागू नंबर फाइव में कहता है principle and markup payment within one year constitute long term liability गलत है वाज़ी बिस्वास इंगे यह आपकी जो principle and markup जो within year आपने पेई करना है वो आपकी short term live नबर खेश आए ordinary ordinary one can have the following partners in partnership 2 लेके 20 आप partnership की टादा विक्ती maximum 20 or minimum 2 question no 7 working capital finance can become as running finance in a limited company as usual वो रमीज आई जो देटी आपको बिजनीस के जो नमला किराने के लिए उसको रमीज नाई भी करते है वो अगर वेशन जप्ते हैं धत्कार्मीला के राएंट आफिक माने कर्म लेडि बटिज डिए ऺई delivery नूर नुम्हाटन व एंस चर्केंट政府 एं Sketch University आहिं और सिंक अगलगए स्वारी का उंट अचालने तेस्ट्व के आँ अर्व डिए पद्सक्राने स्बिन्हिन वनको को कुसी वाहत गवें हैं लू में पूसे आपको अजर् Bringing का वेन में नगेक हैं स्ब्सक्रा गांत्य में सब्सक्राइब है। Q1. Current ratio can be calculated as index, current assets, other current liabilities. Q1. Accounting and editing का पेक्षर इस 2004 का पेड़के हैं. Q1. The need for keeping a record of income and expenditure is clear and systematic manner has given right to the subject of bookkeeping. Q2. The need for keeping records of income and expenditure is clear and systematic manner has given right to the subject of accounting cycle, इसे नहीं आप record करते हैं. Q2. If proper books of accounts are not kept in business, the amount of profit can be a certain, can not be a certain, Q2. Number 3 में करता है, the stage under which transactions are recorded chronologically in the books of accounts is called as recording. और ये accounting की definition है या कि याद नहीं करिये. रिकार्ड सबसे पहले हम करते हैं, उसके बाद classify करते हैं, उसके बाद हम जब income statement बगारा रहे थे तो उसको हम summarize करना कहते हैं. तो सबसे पहली stage जो थी chronological जो जो image बिजनेस में हो रहे होते हैं, हम day-to-day हमको record कर रहे होते हैं, लेख रहे होते हैं, उनको क्या कहते हैं? रिकार्ड रहे हैं. Q2. बहुत important है या उसको परवाली definition को आपने याद रखना है. नमबर 4 है, bookkeeping is mainly concerned with, bookkeeping किस के साथ touch है, recording of financial data related to the business transaction, बिलकुल ऐसे ही है, जो financial data होता है और business की relevant होता है, उसको हम bookkeeping कहते हैं. Q5. The term expenses and expenditure are same images, बिलकुल ऐसे ही है, एक ही इनकी नोयत होती है. Q6. When goods are given away as charity or free samples, the purchase account should be credited, बिलकुल ऐसे ही है, आपका जब आप चीज़ें दे रहे होते हैं, तो आपके इनको credit को करना ही होती है, बहले आप charity में दे रहे हैं, लेकिन आपकी वो sample में भी दे रहे हैं, तो आपकी चीज़ें उत जा रहे हैं, तो आपने चीज़ें को credit करना ह Q7. The sale of business asset on credit is recorded as in general journal जो credit पर sale करेंगे आप उसको general general में record करेंगे, discount account is a nominal account, nominal account वो होता है, जो वक्ती तोर पर हम बनाते हैं, बाद में खतम हो जाते हैं, यानि कि वो आपके balance sheet में sure नहीं होते हैं, इसके इलावा question number 9 पर पहुंच चुके हैं, the payment side of the cash book is under cost by rupees 200, यानि कि जो payment side है, वो under cost हुई है, when overdraft as per bank statement is the starting point, when the bank statement, when overdraft as per bank statement is the starting point, rupees, तो उसमें आपने क्या करना है, उसको balance करने के लिए rupees 200 को add करेंगे, question number 10 है, all the direct expenses are charged to trading account, बिल्कुल ऐसे है, indirect expenses हम profit and last में लेके जाते हैं, और direct expenses जैसे wages होती हैं, ये purchases होती हैं, तो उनको हम क्या करते हैं, direct expenses आप करते हैं, वो trading cost में, trading account में आप apply कर देते हैं, और उसमें से gross profit को broader, question number 11 है, those liabilities which arise only on the happening of some event or call, बिल्कुल ऐसी, किसी event के साथ जो attached हैं, इनको on-kind agent liabilities को कहते हैं, let's suppose, आप किसी company के साथ, किसी firm के साथ agree करते हैं, कि अगर first year, इस साल में हमारी, हम ये case जीत गया, तो आपको इसमें, इतना जो हमारी liability वो pay कर देंगे, या इतना कम जो अभी dues हैं, वो pay कर देंगे, या फलाँ event होगा, तो हम ये काम कर देंगे, तो जो conditional हो जाता है, उस liability को जब वो condition fulfill होती है, तो वो liability arise हो जाती है, और इस तरह की liability को contingent liability कहते हैं, जो किसी event के साथ मिशुरूत होती है, marshaling the balance sheet means the ordering of its assets and liabilities, बिल्कुल ऐसे है, और ये बहुत important MCQ है, बहुत दफाता है, marshaling of balance sheet means the ordering of its assets and liabilities, यानि कि, जो आपकी asset side है, आपने long term method लिखने हैं, फिर short term assets हैं, फिर current assets हैं, तो उसकी जो classification है, सेम इस तरीके से जो liabilities की भी classification होती है, तो उनको marshaling का बैनेशी है, थार्टीन है, commission received in advance to be considered as unearned income है, तो आपने commission तो ले लिया लेकिन, आप उसके अभी तक कमाई नहीं है, उसको record जब कर लेते हैं, तो unearned income में वो आएगा, question number 14 है, the provision for discount on creditors is often not provided in keeping with the principle of conservatism, तो जो provision for discount on creditors है, creditors कौन होते हैं, जिनको आपने पैसे पे करने होते हैं, और अगर आप कुछ अरसा उनको इन टाइम वो आपको कोई देता है, टाइम कि आपने इतने टाइम में अगर जल्दी पे करते हैं, तो हम आपको discount देंगे, तो इस तरह कि अगर कोई आपको एक accountant की उसको conservatism कहते हैं, जिसमें यानि कि आपको 100% sure है कि यहां से कुछ आपके revenue generate होगा, तो आप record करेंगे, जिसमें आप शक में पढ़ जाएंगे, कि में भी यह हो या ना हो, उसको हम record नहीं करते हैं, और इस approach को जो accountant अप्रोच गार रहता है, जब balance sheet income statement बना रहता है, तो इस approach को conservatism कहते हैं, question number 15 है, which one of the following is not considered the permanent part of accounting record, trial balance की होता है, वो permanent record नहीं होता है, क्योंकि आपने लेजर से record जब उठाके, trial balance की उठाके, income statement और balance sheet बनाते हैं, तो trial balance का function खतम हो जाता है, तो यह temporary होता है, को permanent record का इसा नहीं होता, question number 16 है, working paper which is prepared by accountant for his own convenience is called work sheet, तो work sheet जो होती है, आपने working paper होते हैं, उसके अपने record के लिए, जब trial balance बना लेता है, balance sheet income statement बना लेता है, तो वो उसका working paper खतम हो जाता है, working paper में जिससे वो चीज़ें आपनी यादाश के लिए रखता है, नोट करता है, 17 है, any expenditure incurred to increase the profit earning capacity of the concern is, revenue expenditure capital, यह गलत लिखा हुआ है, capital expenditure, क्योंकि जो business की capacity को जनरेट करने के लिए आप खर्चे करते हैं, वो capital expenditure होते हैं, क्योंकि उससे आपको future में revenue generator होता है, और profit earning capacity बढ़ती है, तो revenue expenditure तो short term होता है, जिससे हम profit earn करते हैं, profit earning capacity को increase नहीं करता है, capital expenditure जो होता है, वो profit earning capacity को increase करता है, तो यह आप खर्चे नहीं है, क्वेशन नमबर नाइंटीन है जी दी कैपिटल रिशीट्स आर शोन इन दी बैलेंस शीट आउन दी लाइबिलिटी साइट के आपने कोई अगर कैपिटल गुड्स वगरा खरीदी हुई है और जिनकी आपने पेमिट्स अभी करनी है तो वह आपकी जो क्योंकि आपने अगर पेमिट्स नहीं की तो वह आपकी लाइबिलिटी तो इसलिए आप उनको लाइबिलिटी साइट पे शो करेंगे और इसके इलावा आपका अगर फस्क या इकुटी वगरा होती है या कोई आपका बिजनेस पार्टनर जो है बिजनेस में कुछ लेके आता है तो वह भी किसी बिजनेस को अर्टिमेटली पे करना होता है तो इस तरह की जी चीज होती है जो जैसे एकुटी किसी कंपनी के इंक्रीज होती तो वह हम लाइबिल्टी थाइट पर ही एकुटी को लिखते है तो सेम वही है कैपिटल रिसीट की नेचर भी क्योंकि प्रिंसिपली आप ने एक रिविन्य एकुटैटल होता है एक कैपिटल होता है खते है तो ये आपकी प्रिंसिपल की आर होगी यानि जो वह उसूफोल है रिकार्ड गरने का उसमें आपने गलती के थाज का लेसन यहाँ पर खतम करते हैं तो इन्शालला मिलते हैं वेरिसून तब तब के लिए अल्ला आफिस